Hello guys, welcome to our YouTube channel Mr and Mrs Sinha. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि covid-19 में आप क्या-क्या चीज़ अपने घर में कर सकते हो जिससे आप इस बीमारी से, ये इस महामारी से बच सकते हो अपने घर में, वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। जैसे कि आ, मैं तो वैसे डेली ब्लॉगिंग करती हूँ, लेकिन दो दिन से मैं ब्लॉगिंग क्यों नहीं कर रही थी पहले मैं ये बात बताती हूँ आपको। क्योंकि मैं इसीलिए ब्लॉगिंग नहीं कर पा रही थी क्योंकि मैं थोड़ा डिस्टर्ब चल रही थी। हमारे फैमिली में ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो गया जिसकी वजह से अच्छा नहीं लग रहा था ब्लॉगिंग वगैरह करना, और सीरियसली मुझे इतना टाइम भी नहीं मिल पा रहा था कि मैं ब्लॉगिंग कर सकूं। तो so I was not present with you guys, ठीक है। बट ये था कि मेरे मन में कहीं ना कहीं ये चल रहा था कि मैं ब्लॉगिंग नहीं कर पा रही हूँ, आप लोग को मेरे वीडियो का इंतज़ार होगा। बट स्टिल जब अगर कुछ प्रॉब्लम होता है आपके लाइफ में तो ऑब्वियसली आप पहले उसको प्रायोरिटी देते हो, उसके बाद फिर कुछ और प्रायोरिटी देते हो, ठीक है। बट मैं भी काफ़ी मिस कर रही थी अपने ब्लॉगिंग को। एनीवेज मैं आप लोग को आज शेयर करने जा रही हूँ। मैं सोची कि मैं ब्लॉगिंग करना स्टार्ट करती हूँ। आज थोड़ा मैं रिलीफ फील कर रही थी तो मैं आज ब्लॉगिंग करना स्टार्ट करी। तो मैं सोची आप लोग के साथ ब्लॉगिंग के साथ साथ मैं पहले आप लोग को ये बताऊँ, कुछ टिप्स बताती हूँ जिससे बहुत लोगों को पता भी होगा, जिनको नहीं पता होगा उनके लिए ये बहुत ही काम आएगा। जैसे अगर किसी को कोरोना हो जाता है या फिर आज के डेट में आप लोग, मैंने पहले वाले वीडियो में ये बात बता दिया था आप लोगों को कि आप कोरोना में काढ़ा पियो, स्टीम लो। स्टीम वाला मशीन भी आता है, मैं वो लगा दूंगी आपको। फ्लिपकार्ट वगैरह या अमेज़ॉन कहीं पे भी आप परचेज़ कर सकते हो, हम लोगों ने भी परचेज़ किया है तो तो मैं वो आपके लिए लगा दूंगी। स्टीमर वगैरह ये सब तो मैं पहले आप लोग को बता चुकी हूँ, लेकिन एक नया चीज़ मैं आप लोग के साथ बता रही हूँ। जैसे अगर किसी को कोरोना हो जाता है तो आप कुछ एक्सरसाइज कर सकते हो और कुछ इस टाइप का कर सकते हो कि एक होम रेमेडी है, कपूर, अजवाइन और लौंग का पोटली बनाकर और अपने हाथ में या अपने गले में उसको टांग लें और उस टाइम टू टाइम उससे आप स्मेल करें ऐसे, और ऐसे ऐसे करते रहें तो उससे कहते हैं बहुत लोगों ने, जानने वाले ने किया है, जिससे उनका कफ बहुत ढीला हो जाता है, मतलब जो कफ सूख गया है वो निकलना स्टार्ट हो जाता है और वह बाहर वो आप थ्रो कर सकते हो। और दूसरा ये है कि आपका ऑक्सीजन लेवल वो बढ़ाता है, और पहले मैंने सुना था तो मुझे लगा कि ऐसे फेक होगा, मगर ये होम रेमेडी बहुत ही काम आया बहुत लोगों को। तो और मैं आप लोग को एक चीज़ और शेयर करने जा रही थी कि आप एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज लंग्स को हेल्दी बनाने के लिए आप ये एक्सरसाइज कर सकते हो। ऐसे सांस लोगे पहले अंदर की ओर, फिर सांस नाक से नहीं छोड़ना है आपको, सांस मुंह से छोड़ना है, लाइक this. ऐसे करोगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील होगा और आपका लंग्स काफ़ी अच्छा हेल्दी हो जाएगा। और ये टाइम टू टाइम अगर आप करते रहोगे तो इससे आपको बहुत ही काम आएगा और आपका जो कोरोना हुआ है उससे आपको बहुत जल्दी निजात मिलेगा। और दूसरा मैं आप लोग के साथ ये शेयर करने जा रही हूँ, दूसरा जो एक्सरसाइज है आप ऐसे कर सकते हो, जैसे लेट कर, मैं उतना पोस्चर आपको अभी नहीं बता पा रही हूँ क्योंकि मैं उस सिचुएशन में नहीं हूँ कि मैं आपको पोस्चर बता सकूँ। मैं ऐसे आप लेट के तकिया लगाकर और छाती के बल अगर आप लेटोगे उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलता है और काफ़ी अच्छा फील होता है। उस वो आप दिन में छः सात बार अगर वैसे करोगे तो उससे भी रिलीफ मिलता है। और कहते हैं कि आप लिक्विड डाइट, अगर अपने लिक्विड डाइट वो भी जैसे लेमन वाटर हो गया, ये सब पानी, गर्म पानी में अगर आप पीते हो, लेमन वाटर हो गया, नारियल पानी हो गया, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड डाइट लो। अगर नॉन वेजिटेरियन हो तो आप egg non veg protein diet भी लो, क्योंकि इसमें प्रोटीन लेवल को कम कर देता है। तो इसीलिए आप प्रोटीन डाइट लो जो आपको आपका इम्यूनिटी अच्छा करे और आप लड़ सको बीमारी से। तो कोरोना बीमारी बहुत ही ख़तरनाक है, मगर अगर आप कॉन्फिडेंट हो या फिर आप सब कुछ अपने तरह तरीके से कर रहे हो और होम क्वारंटाइन होना ज़्यादा ज़रूरी है, बट कुछ केसेस में आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है, जैसा कि न्यूज़ वगैरह में आप मैं सुन रही हूँ कि हॉस्पिटल भी जाना ज़रूरी है, मगर आप पहले कोशिश करो कि होम क्वारंटाइन होके सब कुछ कर कर सकें। और अपने पास Oxymeter रखो जिससे आप ऑक्सीजन लेवल हमें टाइम टू टाइम आप चेक कर सकते हो। अगर ऑक्सीजन लेवल आप चेक करते रहोगे तो उससे भी आपको पता चल सकता है कि आपको कब तक आपके घर में रहना है और किस टाइम आपको हॉस्पिटल जाना। अगर आपका बहुत 90 से आ, कम हो जाता है आपका ऑक्सीजन लेवल तो obviously you have to go for oxygen चढ़ाने के लिए आपको जाना पड़ेगा, ठीक है, हॉस्पिटल। तो अभी तो सबको ये बात पता है कि ऑक्सीजन की भी कमी है, ऑनलाइन ऑफलाइन Oxymeter भी नहीं मिल रहा है, लेकिन गाइज़ आप लोग को फ्लिपकार्ट अमेजॉन पे मिल रहा है, तो आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हो। मैंने भी परचेज़ किया है अपने फैमिली के लिए, तो ये आप कर सकते हो। ये ये रही Oxymeter वगैरह आप अपने घर में ही रखो, क्योंकि आप टाइम टू टाइम हर टाइम तो आप बाज़ार और ये कोरोना है अगर आपके घर तो आप बार बार तो बाहर नहीं जा सकते हो, क्योंकि आपको पेशेंट का भी ध्यान रखना है। तो उस केस में क्या करोगे ना कि आप ये सारा चीज़ अपने घर में रखोगे तो टाइम टू टाइम आप चेक कर सकते हो, ये सारा बेनिफिट हो जाएगा। क्योंकि डॉक्टर के पास हम तब जाया करते थे जब हम लोग इस महामारी से नहीं जूझ रहे थे, कभी भी हम फ्री थे कि हम कभी भी जा सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है। तो अभी ज़्यादा से ज़्यादा होम क्वारंटाइन होके रहना कोशिश करें आप लोग, क्योंकि हॉस्पिटल जाने के बाद भी मैं न्यूज़ वगैरह में देख रही हूँ कि काफ़ी लोग नहीं ज़िंदा रह पा रहे हैं। बहुत सारा एक्स वाई जेड रीज़न है, बहुत चीज़ ब्लैक मार्केटिंग वगैरह का भी मैंने सुना है। तो मैंने सुना है, I am not confirm about it, but ये जो भी हो, अगर हो रहा है तो ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसा कर रहे हो, हो सकता है कि आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ भी कहीं और ऐसा हो जाए तो आपको कैसा लगेगा जो भी ऐसा कर रहे हो। सो प्लीज़, पैसा बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है, पैसे को पॉइंट आउट करके आप किसी की ज़िंदगी के साथ मत खेलो। ये बीमारी है और हर किसी से मैं यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग इस बीमारी के साथ लड़ो और इस बीमारी में आप लोग कुछ भी एक दूसरे का मदद करो। और हाँ, एक चीज़ मैं सभी भारतवासियों से निवेदन कर रही हूँ कि आप लोग जो ऐसा बिहेव कर रहे हो ना, अगर किसी के घर में फैमिली में कोरोना हो जा रहा है तो कोरोना इतना भी छुआछूत बीमारी नहीं है। You have to use mask, आप मास्क यूज कर सकते हो और आप प्रिकॉशन लेके आप अपने फैमिली मेम्बर का सेवा कर सकते हो। ऐसा नहीं कि कोरोना हो गया तो एक तो बेचारे को कोरोना हो रखा है और दूसरे जगह से आप उनका कॉन्फिडेंट लेवल डाउन कर रहे हो कि यार तुमको कोरोना हो गया, उनको भिखारी की तरह से मतलब ट्रीट कर रहे हो, उनको खाना ऐसे फेंक कर दे रहे हो। ये सारा चीज़ से पेशेंट डीमोटिवेट होता है, ये चीज़ नहीं करना चाहिए। आप उनको मोटिवेशन लेवल दो कि वो आगे है ना अपनी बीमारी से लड़ सके, कि उनको ये फील हो सके कि मेरा जो फैमिली मेम्बर्स है वो मेरे साथ है। और मतलब देखो, अगर कोई बीमार नॉर्मल अगर हम फीवर में भी होते हैं, अगर आपको कोई आके आपका सर सहला के कहता है कि बेटा तुम ठीक हो जाओगी, जल्दी ठीक हो जाओगी, अगर और कोई अगर तुमको ऐसे मतलब आपको कोई ऐसे बोलता है यार तुम तो हमेशा बीमार रहती हो, ये रहती हो, वो रहती है, यार अपना देख लो, ये कर लो, वो कर लो, तो उस केस में क्या होता है ना कि आप डीमोटिवेट हो जाते हैं, यार मैं बीमार हो गई तभी ना लोग ऐसे बोल रहे हैं। समझ रही हो मेरी बात? मेरा ओवरऑल कहने की ये बात थी कि आप लोग ये करो कि जो आगे का पेशेंट है वो बहुत अपने आप को कॉन्फिडेंट समझे और वो सोचे कि मेरे साथ काफ़ी लोग हैं, वो मेरा चिंता कर रहे हैं, वो मेरे, मेरा सेवा कर रहे हैं, वो मेरे पीछे लगे हैं। ये ना सोचे कि यार वो मेरे साथ बुरा दुर्व्यवहार कर रहे हैं, ठीक है। मेरे ये बोलने का मतलब था, आप लोग कोई भी पर्सनली मत लेना मेरी बात को, लेकिन ये चीज़ है कि आपको केयर करना चाहिए अपने फैमिली मेम्बर्स का जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है।
ये तो रही कोरोना वाले पेशेंट को जो डिमोटिवेट हो जा रहे हैं, ये भी एक रीज़न है कि फैमिली मेम्बर्स या तो हॉस्पिटल में एडमिट कर देते हैं जाके, या तो एक रूम में बंद करके उनसे बातचीत नहीं करते हैं, उनसे भी उन बीमार ज़्यादा हो जाते हैं और उनका निधन हो जाता है। तो ये सारा भी रीज़न है और काफ़ी रीज़न है जो मेडिकल साइंस के हिसाब से है कि ऑक्सीजन लेवल लेस हो जाता है, बहुत सारे चीज़ हो जाता है, वो सारा रीज़न है। तो ये सब कुछ तो आज के डेट में हर किसी को पता ही है कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो और कोरोना से आप एक्सरसाइज रेगुलर करो, प्राणायाम करो, सारा चीज़ एक्सरसाइज करो, अपने आप को कॉन्फिडेंट फील करो। और हाँ, किसी पे भी ज़्यादा भी डिपेंडेंट मत हो कि वही मेरा सब कुछ करेगा, खुद के अंदर भी कॉन्फिडेंट रखो। अगर आपको कुछ गलत फील हो रहा है कि मेरा सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, खुद आप योगा करना स्टार्ट करो, पानी मांग लो, पानी गर्म पानी पियो, ठीक है, काढ़ा पियो time to time, liquid diet ये हमेशा याद रखना गाइस, जब तक ये चल रहा है आप लोग लिक्विड डाइट लो और घर से ज़्यादा से ज़्यादा तभी निकलो जब बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो, वरना मत निकलो गाइस, क्योंकि ये अभी जो महामारी है वो हम लोग को हराना चाहता है। बट हम भारतीयों को, हम अदर कंट्री वाले के लिए भी मैं कह रही हूँ, हम लोग को इनसे लड़ना है, ना ही कि हारना है। अब आप देख सकते हो हर पहले बार जो कोरोना आया तो, तो सोचो हम लोग तो अवेयर नहीं थे, हम लोग को कुछ पता नहीं था इसके बारे में, फिर भी लोग इतना अवेयरनेस दिखाए कि उस टाइम हम लोग के घर में कम कोरोना हुआ था, ठीक है, बहुत कम लोगों को ही हुआ था इंडिया में। लेकिन आज के डेट में मैं अपने फैमिली में सुन रही हूँ कि उनको कोरोना हो गया, उनको हो गया, उनको हो गया, उनका डेथ हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है। तो सोसाइटी में सुन रही हूँ आज उनके घर हो गया, कल उनके घर हो गया। यार what is this, क्योंकि हम अवेयर नहीं थे, ठीक है। अगर हम ब्लेम कर रहे हैं गवर्नमेंट को तो गवर्नमेंट की भी कोई गलती नहीं है, सरकार आपका सुरक्षा नहीं कर सकता है, क्योंकि आप सुरक्षा खुद करोगे, आप इतने जिम्मेदार हो कि आप सुरक्षा खुद कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि सर, सरकार आपके पीछे पीछे मास्क आपको लगाते हुए नहीं घुमाएगा, क्योंकि चालान वो काट रहा है ऑलरेडी। लेकिन फिर भी बहुत लोग को, मैं बाहर निकलती हूँ, कभी मुझे भी ज़रूरत होती है बेसिक नीड के लिए, मैं बाहर निकलती हूँ तो मैं देखती हूँ बहुत लोग विदाउट मास्क होते हैं, उनको कोई परवाह ही नहीं है यार, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि मास्क यूज़ करना ज़रूरी है। आप फिर अगर पड़ जाओगे बाद में तो आपके बीवी बाल बच्चा सबको परेशानी होगा, है कि नहीं। तो वही सारा चीज़ है, अगर आप अवेयर रहोगे तभी आप जीत सकते हो कोरोना से। आप सोचोगे यार अरे यार कोरोना वगैरह कुछ नहीं है, सरकार झूठा, ये वो सा, हम हर किसी को ब्लेम कर देते हैं, लेकिन अपने आप पे नहीं झांकते कि मेरी कहाँ गलती है, ठीक है। मैं, हमारी यही गलती है कि हमें सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए, हमें कोरोना काल में मास्क यूज़ करना चाहिए, टाइम टू टाइम सैनिटाइज़ करना चाहिए। अगर हम बाहर जा रहे हैं या फिर डॉक्टर के पास जा रहे हैं या कहीं भी ज़रूरी जगह या ऑफिस जा रहे हैं, ऑब्वियसली खाना है, रोजी रोटी है, तो ऑफिस भी जाना ही पड़ेगा, तो वहाँ भी आप टाइम टू टाइम सैनिटाइज़ करो अपने हैंड को, आप अपने डेली हैबिट में ले आओ यार, ये आपका डेली हैबिट होना चाहिए कि आप ये सारा चीज़ करो, ठीक है। आपको कोई क्यों बोलेगा, मोदी जी ही क्यों बोलेंगे आपको कि आपको ये काम करना है वो काम करना है। यार आप खुद अवेयर हो जाओ ये सारे चीज़ के लिए, क्योंकि ज़िंदगी आपकी है ना ही कि सरकार की है, ठीक है। सरकार बस हाँ वो सपोर्ट कर सकता है हर चीज़ के लिए, आपको लॉकडाउन कर सकता है, ये कर सकता है। अब ये एक एग्ज़ाम्पल ले लो, मम्मी पापा ही हैं हमारे, बचपन में हमें मना करते थे बेटा आपको छः बजे है ना खेल के आ जाना है, ठीक है। तो मम्मी पापा, आप बच्चे थे तभी, अब जब बड़े हो गए बाहर पढ़ने चले गए तो आपको पता था ना यार कि कॉलेज में इतने बजे आ जाना है, तो हम लोग रूल रेगुलेशन फॉलो करते हैं उसके हिसाब से। तो अभी क्यों नहीं कर रहे हैं सब, हर ग्रुप के लोग हैं ना, आप एडल्ट हैं, ओल्ड एज हैं, बीच के लोग हैं, बच्चे हैं, हर कोई समझदार है। बच्चा अगर समझदार नहीं है तो उसके मम्मी पापा उसको समझाने के लिए, लेकिन जो ओल्ड एज है, एडल्ट लोग हैं, वो तो समझदार है, आप खुद समझ सकते हो। तो हम सरकार को क्यों ब्लेम कर रहे हैं कि सरकार कुछ नहीं कर रहा? सरकार क्या करेगा यार, इंडिया ऑलरेडी इतना ज़्यादा सफ़र कर रहा है, इनफैक्ट अदर कंट्री वाले भी कर रहे हैं, तो हम लोग को भी उनको सपोर्ट करना चाहिए मेरे हिसाब से। बी पॉजिटिव, हमेशा हम किसी को ब्लेम करके हम नहीं जीत सकते, हम साथ रह के और अपने आप को चेंज करके जीत सकते हैं, ठीक है। जैसे अब बहुत लोग हैं कि अब जा रहे हैं, भीड़ में जा रहे हैं, शादी में पार्टी खाने जा रहे हैं, यार what is this, आप नहीं भी जाओगे तो क्या होगा, आगे वाले को बुरा लगेगा, लेकिन आप सेफ तो रहोगे। पार्टी खाना कोई ज़रूरी नहीं है अभी, और अभी वो भी ज़रूरी नहीं है कि हम गैदरिंग वाले एरिया में जाए। फेस्टिवल अगर आपको सेलिब्रेट करना है तो आप अपने घर में करो, भगवान हर जगह अवेलेबल होते हैं। अगर आप फेस्टिवल के लिए बाहर मंदिर नहीं जाओगे तो कुछ भी नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो आप घर में ही जो आपका मंदिर है वहाँ पे ही पूजा करो, अर्चना करो कि ये महामारी से हम दूर हट सके और हर कोई अपने रिलेटिव के लिए, अपने परिवार के लिए और पूरे इंडिया के लिए और पूरे कंट्री के लिए, हर किसी के लिए प्रेयर करो कि हर कोई ठीक हो सके और रिकवरी रेट अच्छा हो जाए, ठीक है। यही सारा चीज़ मैं आप लोग के साथ आज ये वाला शेयर करना चाहती थी, इसीलिए मैंने ये चीज़ पहले आज आप लोग के साथ शेयर, तो मैं आप लोग के साथ ये सारा कुछ शेयर इसीलिए किए क्योंकि मैं आप लोग को अपना यूट्यूब फैमिली मानती हूँ और मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं और जो मेरा वीडियो देख रहे हैं तो उन लोग को मैं अपनी फैमिली मानती हूँ, इसलिए मैंने आप लोग के साथ ये सब कुछ शेयर किया। अगर आप लोग को बुरा नहीं लगना चाहिए क्योंकि महामारी वाला टाइम है, वो किसी तरह मैं यही चाहती हूँ, मैं क्या हर कोई यही चाहता है कि हम इस टाइम से निकल जाएं। तो मैं यही आप लोग के साथ शेयर की क्योंकि मैं आपको अपना यूट्यूब फैमिली मानती हूँ और as a my YouTube family कि मैं चाहती हूँ आप लोग जहाँ भी रहो सेफ़ रहो और बहुत अच्छे से रहो, कि आप लोग दुखी में मत रहो और मेरा वीडियो देखते रहो। इसीलिए मैंने आप लोग को ये सारा चीज़ शेयर किया। मेरे पास ये सारा का नॉलेज था और मैं देख रही थी मेरे फैमिली में लोग अप्लाई कर रहे थे, तो मैंने सोचा आप लोग के साथ शेयर कर लूँ, ठीक है।
तो और बताएँ आप लोग कैसे हो, घर में सब कोई ठीक है? कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना कि ये वीडियो जो मैंने बताया है जिस टॉपिक पे आप लोग के लिए हेल्पफुल है या नहीं है। अगर इन्फॉर्मेटिव वीडियो है तो ज़रूर आप कमेंट करके बताना, ठीक है। तो और मैं आप लोग के साथ ये शेयर करने जा रही थी, मैंने एक परचेज़ किया था myantra से ये वाला टॉप। ये टॉप है, काफ़ी सस्ता है, ज़्यादा महंगा नहीं है, टू हंड्रेड सिक्सटी नाइन रुपीज़ का है। तो आप लोग कमेंट करके बताना कि ये कैसा लग रहा है। अगर आप लोग को पसंद आएगा तो आप लोग बताना, मैं लिंक डाल दूंगी आप लोग के लिए, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में डालूंगी जब आप कमेंट करोगे तो। येलो कलर मेरे पे सूट कर रहा है, ये लाइनिंग है, विंगो रेनबो टाइप का लाइनिंग वगैरह दिया हुआ है। ये काफ़ी अच्छा लग रहा था मुझे, मुझे पता नहीं था कि ये मेरे पे सूट करेगा कि नहीं करेगा, बट काफ़ी अच्छा लगा मेरे पे, तो मैंने ऑर्डर कर दिया था myantra से, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये मेरा फेवरेट है। तो आप लोग को कैसा लगता है आप लोग भी बताना। हम्म, बहुत अच्छा है ये। तो और बता क्या हाल चाल है। आज मैं बना रही हूँ सब्जी, बना चुकी हूँ, अगर नहीं बनाई होती तो आप लोग के साथ भी शेयर करती। किन लोगों को कटहल की सब्ज़ी पसंद है आप लोग ये भी बताना कि आप लोग को कटहल की सब्ज़ी पसंद है कि नहीं। नेक्स्ट टाइम मैं जब भी बनाऊंगी तो मैं आप लोग के साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। और, और मैंने ये भी परचेज़ किया था सोफ़ा का कवर, ये डिज़ाइन, लेकिन ये मैंने ऑफलाइन ख़रीदा है तरुणा जी से। आ, जो भी मेरे सोसाइटी वाले देख रहे हैं मेरा वीडियो, वो लोग भी अगर आप परचेज़ करना चाहते हो ये सोफ़ा कवर, ये एल सेफ में मैंने परचेज़ किया है। Total sixteen pieces of sofa cover है। तो क्योंकि सिक्सटीन इसलिए है क्योंकि मेरा साइडर भी है, साइडर में इस फोर पीसेस उसमें लग गए। तो अगर आप नॉर्मल आपका एल सेफ है तो आप ट्वेल्व पीस में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो तरुणा जी के यहाँ अगर आप अगर अपने हिसाब से कुछ लेना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप उनसे कांटेक्ट करके उनसे बताकर आपको वो सारा चीज़ हेल्प कर देती हैं। तो ये तो मेरे सोसाइटी वालों के लिए था। अगर आप लोग को कुछ भी परचेज़ करना हो तो आप तरुणा जी से परचेज़ कर सकते हो। जो भी मेरा यूट्यूब चैनल पे आप लोग वीडियो देख रहे हो, प्लीज़ गाइज़ आप लोग व्यू बढ़ाओ, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, आप लोग देखो मेरे वीडियो को, तभी तो मैं ग्रोथ, मेरा वीडियो ग्रोथ कर पाएगा, मेरा चैनल ग्रोथ कर पाएगा, तभी मैं मेरे चैनल काफ़ी आगे बढ़ सकेगा। क्योंकि मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आप लोग के लिए कुछ ना कुछ अलग अलग सा वीडियो लेकर आऊँ और जो आप लोग के इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आती हूँ कि जो आप लोग के लिए हेल्पफुल हो। ठीक है, मैं ऐसे मतलब अलग टाइप का वीडियो नहीं लाती हूँ जो बस ऐसे ही टाइम पास टाइम पास हो। ऑब्वियसली मैं हमेशा इंफॉर्मेटिव वीडियो लाती हूँ, कुछ ना कुछ मेरे वीडियो में इंफॉर्मेशन होता है। आप लोग भी अगर वीडियो देखते होगे तो ये बात आप लोग को पता होगा। और मैं आजकल आजकल आप लोग का लाइफ लाइफस्टाइल क्या चल रहा है? अगर आप अपने लाइफस्टाइल में आ, कुछ चेंज लाना चाहते हो तो आप लोग को क्या लाना चाहिए? क्योंकि corona टाइम चल रहा है तो आप लोग को इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आपको सुबह उठ के कुछ हेल्दी ड्रिंक पीना चाहिए। तो मैं आप लोग को ये बता रही थी कि मैं कल आप लोग के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आने वाली हूँ, ठीक है। वो वीडियो का टॉपिक अभी नहीं बताऊंगी क्योंकि अगर अभी बता दी तो आप लोग को पता चल जाएगा। लेकिन अगर आपके अंदर आ, ये जिज्ञासा है कि कल क्या आने वाला है तो अगर आप लोग देखना चाहते हो तो ज़रूर देखना, ठीक है। तो अब मैं कह रही हूँ कि चलो अब मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो। कल फिर से नए वीडियो के साथ आऊँगी, नए नए टॉपिक के साथ आऊँगी। चलो आज के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो को लाइक करना और नीचे इंस्टाग्राम आईडी डाला हुआ है उसको जाकर इंस्टाग्राम आईडी पे आप मुझे जाके फॉलो भी कर सकते हो। चलो बाय बाय।